कर दोस्तों स्वांगत है आप लोग को आपके अपने येट्वी चनल तरुन स्टड़ी स्पेसल क्लासेज पर आज मैं एक हैसार प्रश्णों का दुस्वंगराश चल रहा है वसका यह साथ माँ वीडियो लेकर आगया हूं इससे पहले आप लोगों ने सब्सक्राइस करना चाहते हैं तो आप मेरे टेलिग्राम ग्रूप को जोइन कर लिजी सारा पीडियाफ वही प्रवाइड कराया जाएगा चलिए देखते हैं कुस्त नमर चौसा एक कुस्त नमर कता है महात्मा गांधी की हत्या कब और किस ने की थी महात्मा गांधी का 30 जन्रवरी स्साइड कारा साँले कब लके कान Это अम respirator को सबसे ज़या खाया जाता है से अजि Można शेंखें मऑ्रात गयंदिर anderes सत्रम से संब्रा घर्णा है यारवर्ष है राजस्थन का मंगए को दिल्वारा मचे मंदीर धर्म से संबन्दrics Nil ऐद वे दिल्वारा का मंदिर को है कुमांठ अबू में सितल दिलवारां के मंदिर है संक्या छ시로 पांच संख्या कुन्द बांच किस्ट नधी पर बनाया गया था कि यो है तो महाँ नधी पर बनाया इता ही राकुत संख्या चछ सभेंवित इ sustainability मास्शित किस्थ में आख नाया था और ताज महल की बात की जाए ताज महल भी साथ जहां ने बनाया था वो की आगरा में है आगरा यूपी में है और लाल किला की बात की जाए तो लाल किला का बनिर्मान भी साथ जहां नहीं करवाया था शांती काल का सर्वोच सेन्य पुरसकार कौन सा है तो असोक चक्र है प्रेशन संख्या 608 राष्टिय डेरी अनुसंधान संस्थान कहां इस्तित है यह करनाल में इस्तित है करनाल कहां है तो हड्याना राज्य में इस्तित है करनाल प्रेजिन शंख्यान पुध्ध त्वारा कि सार नात में दिया गया पहला प्रवचन जहित है काफ़ी इंपोटन देंग्रें यो अक्टूबर को मनाया जाता है ह expans उउसे अन teenage इने यह काफ़ी इंपोटन्ट यह बहुत बार इसोन यह कुष्टन कि 556 12-1556 और 1761 के तिन एतिहासिक यूद किसे नगर में हुए थे तो वह पानीपस तो हुआ था पानीपस का इन आना है यह उता है ये पंद्रसटी पर तुम यूद ये पानीपस और पानीपस का करें यूद को तीर्टीय तेलंगाना राजसा बना था तो उट्तेलंगाना राजसा आंद्र प्रदेस से अलग वो कर वेशन संख्या चाहसा 13 भारत के पस्चमी तर्ट पर कौन सा अगर है तो अरब साका शती थैवास के बस्चमी तर्ट कर जिसे संख्या पार्व संगर्षन के स्थापना कब हुई थी प्राइशन संख्या की किंडर गार्डन पधती किसकी दिन है प्राइशन संख्या चांज्बर संख्या पतापने परेशन संक्याशन संख्या फार है प्रेजन संख्या 16 कौन चार वर्ष लग अकबर का संधब्द लग सरक रहा दोःजिंद चार स्था πα्णित रभी शंकर का संबंद किस वादिएंडर से है वह सितार बजा अविल्या विल्ट रचाथ सम्बंद किस खेल में है वह होकी में प्रियुप्ट होता है पर नर्ट dip अंग हैं को तरी भारत में सपटधियों वर्षा का कारण क्या है तो सदियों वर्षा होता अद्थ में पस्चिमी शोब के क कारण यह यह कुछन काफी इंपोर्टेन्ट है बहुत बाद पूछा जाता है एक प्रसंद्र जब्धर ट्रॉफी का समबंद किस खेल से हैं रूष की मुद्रा कौन सी है जिस तरह आपने भारत की इंडिया भारत की जुरूब्या स्रीलंका मुरूपया बोला जाता है ठीक उशी तरह रूस में रूबल बोला जाता है उसको प्रसंद संखया 625 सिंदु घृता की प्रशिद्द बंदरगाह कौन सा है तो वहां के बंदरगा लोथल है इसको प्रसंद में 626 जैन्धर्म के प्रत्थम तीर थंकर कौन थे जैन् माश्कावाथ में पुछ चौ़विस तिर्थंकर हुए थे औरबीस मा कौन थे वह महावीर स्वामी थे 24 में आवर यह अन तिम तिर्था करते महावीर्श्वामी 1627 गौताम बुध का जैन्म कहां हुआ था उंपनी में हुआ था लुंबनी कहा है तुझ नेपाल में सीता लुंबनी कोई था भागवान महावीर्ज जैन संथा दी पर यह नियुकाब कि अभी शेंग पर शा örटि से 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 2 से कंटक किस नपी पर बसा है कंटक महा नद्ी पर अभेवार्श Y级 34 1 आटीजफ होटे हैं तो प्रड़ भासा में 2 अक्चछ की विश्तार क्या होता है तो लियान का फुल फुर्म म्लोकल एड़ियार नेटवर्क होता है फांटमझाद नेटेवर्क गौतमबुद्ध के मृत्तियो कहां हुई थी मृतमझाद के मृत्तियों कुशी माधा हुई थी टैसन यूद कब और किस गभ रोका हुआ और जिसके परख्टी नाम सुरूप अंग्रेजों का बंगाल बिहार और ओरिषा पर अधिकार हो गया था था तो शट्रबश संग्रेजों ने भींगाल और ओरिषा पर अपना अधिकारद्यमा था प्रेशन संख्या 636 रेगुलेटिंग एक्ट कब लागू हुआ था तो रेगुलेटिंग एक्ट 1770 इसमें लागू हुआ था प्रेशन संख्या 637 अठारा सफ तावन की क्रांती के बाद अंग्रेजों ने मुगल बाद सा बादूर साह जफर को कैद करके कहां भेजा तु लोटे थे यह नौज जनुबड युनिस सब 15 को लोटे थे प्रेशन संख्या 649 भारत की पहली बोलती फिल्म कौन सी थी भारत के पहली बोलती फिल्म आलम आ रहा थी प्रेशन संख्या 640 छेत्रफल की दृष्टी से भारत का विश्पु में कौन था अस्थान है तो विश वह 15,200 किलोमीटर है प्रेशन संख्या 642 भारत का पुर्व से पश्चिम तक विश्टार कितना है तो पुर्व से पश्च्यम तक विश्टार 3925 यानिकि 2925 किलोमीटर है प्रेशन संख्या 647 तुरंगे जंडे को संविधान सभा ने कब राष्ट्य जंडे के रूप में अपनाया तप्रेशन गेजुर सनिस्ट राष्ट मों और किसी ने लिखा रबिंधर नात्स टेग exist के द्वरा लिखा गया था राष्ट göt गान को फ्रेशन स jsंख्यान 6iana पुष्ट पकाले कहां एष्टी थे पुष्ट काले पटना में पटना कहां है तो बिहार राजी में पटना धूर की राजधानी है पटना प्रेस्ट उंख्यां स्थापना की थी वह बिलियम जॉन्स के द्वरा किया गया था प्रेजिन तंख्यां चौन्स के लिए सिक्षा का मौलिक अधिकार बनाया गया जिसके अधिकार बनाया गया था वो च्यासीवा संविधान संसोधन था जिसके अंतरकत बनाया गया था प्रेजिन तंख्यां चौन्स के लिए गया था तो वो संपत्ति का अधिकार को हटा दिया गया था जो संविधान के चवाल इस्वे संविधान संसोधन में प्रेजिन तंख्यां चौन्स का पच्चास 23.5 डिगरी उत्तरी अक्षां से रेखा क्या कहलाती है तो करक्र रेखा कहलाती है अभी तक आप लोगों को वीडियो अगर पसंदा रहा है तो आप लोग से एक रिक्वेस्ट करूँगा कि वीडियो को एक लाइक कर दीजिए और अपने फ्रेंड के साथ सेयर कर दीजिए ताकि जादे से जादे लोग इस वीडियो से जूर सकें और अपना एक्जाम के तयारी कर सकें चलिए देखते हैं प्रस्टन के अच्छा सा इकावन सस्त्र सेन जंडा दिवसका मनाया जाता है तिये साथ दिसंबर को मनाया जाता है प्रति एक वर्स प्रस्टन के च्छा सा बाबन भारत पाक सीमा रेखा किस नाम से पुकारी जाती है तो वो रिड क्लिफ रेखा के नाम से पुकारी जाती है प्रस्टन के च्छा सा तिरेपन भारत में एक मातर सकडिय ज्वाला मुखी कहा है किस भारती राजी की दो राजधानिया है तो वह जम्मु कास्मिर की दो राजधानिया थी अमेरिका ने कौन सा राजी 1867 में रूष से खड़िदा था तो अलासका राजी को अमेरिका ने खड़िदा था किसे तो रूष से कब खड़िदा था तो 1867 में एक क्वेस्टन से तीन क्वेस्टन बन रहा है इस सभी कुछन का अप लोग ध्यान से पढ़िए और याद रखिए प्रेस्टन संख्या 656 विश्व विकलांग दिवस कब मनाया जाता है यहर वर्ष तीन दिसंबर को मनाया जाता है विश्व विकलांग दिवस्व विकलांग दिवस्व विकलांग दिवस्व प्रेस्टन बना था तिलंगाना राजि का उसे पहले मुख्ष मंतरी प्रस्ञतै क्या 1679 भारत स्रीलंका के बीच कौन सी खारी है तो मनार खी खारी इस्तित है भारत औरream 460終ston आरावली परवतमाला की सबसे उची चोटी कौन सी है तो गुरु शिखर चोटी है जोसकी सबसे उची है आरावली परवतमाला की प्रशन संख्या 661 किस देश की समुद्र शीमा सबसे बड़ी है तो कनाडा की समुद्र शीमा सबसे बड़ी है प्रशन संख्या 622 किस देश की सबसे बड़ी है तो फिए अश्थल सीमा सबसे बड़ी है। प्रेश्न संख्या चैट 664-603 163 में अमार जो की वर्मा में स्थित हैं कि मुदरां क्या कहलाती यानि कौन से मुद्रा तो क्यात कहला दिया वहां की मुद्रा को रूपया को प्रेशन संख्या चासागर कौन सागर है प्रेशन संख्या चासागर प्रेशन संख्या चासागर की घटन को बोलते हैं भारत में पंच वर्ष्य योजना का अनुमोदन करने वाला सरवस्ट चिनिकाई कोन सा है तो राश्ट्री विकाश परिशद है प्रेस्ट संख्या 668 भारत के किस राज की सीमा चीन नेपाल और भुटान से मिलती है तो सिक्की में है जिस की सीमा चीन नेपाल और भुटान से मिलती है प्रेशन संख्या 679 नात् Cole दर्रा किस राज्य में जिते थैं तो सिक्कि मराज्य में जितते है नात बादार्रा प्रेशन संख्या 67 उनिस सउंभार हु में अल respiratory सेमा चार पत्र किशने सुरू किया था तो वो जो शुरू के थे मुलाना अबुल कलाम आजाद के तरह शुरू किया गया था कब किया गया था तो 1912 SP में ये डेट को भी आप याद रखिए SP को काफी इमड़र्ण है ये कुस्टन भी प्रेशन संख्याँ 671 महान्चिकित्सक चरक किसके दरबार में रहते थे तो कनेश्क के से स कपर 672 भारत में मेट्रो पुरुष कौन कहलाते हैं? तो भारत में मेट्रो पुरुष स्रीधरन कहलाते हैं? प्रस्न तंख्याँ छॉसात यहत्तर भारत के स्वतंदरता के समय कॉंग्रेश अध्यक्ष कौन थे उस समय के कॉंग्रेश अध्यक्ष जे भी क्रिप लानी थे प्रेस्ट जंख्यां छोसा चोहत्तर कॉंग्रेश और मुस्लिम लिग के बीच लखनव समझाता किस वर्ष हुआ था यह 1916 SP में हुआ था प्रेस्ट जंख्यां 675 पाणी पत का तीसरा युद किन के बीच हुआ था यह मराठो और अहमद साह अबदाली की बीच लड़ा गया था कब लड़ा गया था तो 1761 SP में लड़ा गया था जोगी मैंने पीछले कुस्ट बताया था इसी वीडियो में प्रेस्ट जंख्यां 676 RBI के नए नियमों कनुसार चिक और बैंक ड्राफ्ट की वैदिता कितने समय तक होती है तो तीन महीना का होता है प्रेस्ट जंख्यां 677 सबसे लंबा राष्टी राजमार कौन सा है तो NH7 है जो कहां से कहां तक जाती है तो यह वारानसी से कन्या कुमारी तक की का मार्ग है प्रेस्ट जंख्यां 678 संग मरमर किस का परिवर्टित रूप है दो चुना पत्थर का परिवर्टित रूप है संग मरमर प्रेशन संख्या 689 बिश्व व्यापार संकठन का मुख्याला कहा अस्तित है तो वो जिनेवा में अस्तित है जिनेवा कहा है तो स्विच्टर लेंड में है प्रेशन संख्या 689 चोड़ी चोरा कांड के बाद महात्मा गांधी ने कौन सा अंतोलन अस्थागित कर दिया था तो अस्थायोग अंतोलन को महात्मा गांधी ने अस्थागित कर दिया था चोड़ी चोरा गटना के बाद प्रस्न संख्या 681 पार्षी दर्म की धार्मिक पुष्टक भारत का राष्ट गान सबसे पहले कब गाया गया था तो भारत का राष्ट गान सबसे पहले से उनिजस्ट एकाराइस्पी में गया गया था और ये कॉंग्रेस के कलकता अधिवेशन में गया गया था प्रेस्ण संख्या 684 पानीकारासाइनिक सूत्र क्या है यह नियुद्ध यह प्रेस्ण संख्या 685 प्रकेटि में पाया जाने वाला कठोड़तां थे से से समुदरी में बंच होती है फैसनल संथा है यही राश्टीत विकास परीषद प्रफश्ट का और द्यूक्ट ने भारत पर कब आक्रमन किया था उकलर भारत पर 326 इसरापूर्व जिसको बोते हैं इसापूर में हमला किया था था 689 भारत का समीधान कितने समय में तयार हुआ था थो भारत का समीधान 2 साल 11 मां 18 कि भारतिय समीधान में मौलिक करता देश के लिए गए थे वह कि Sam Madame अब्रषा राश्ट पती सासन लगाने की सिफारिष करता है तो धारा 356 करता है राश्ट पती प्रोटॉन की खोज किस ने की थी तो प्रोटॉन की खोज रधर फोट के द्वरा किया गया था भारत में प्रत्थम परमानु बिजली घर कहां अस्थापित किया गया था तो तारापुर में अस्थापित किया गया था प्रेश्ट पती निकेतन की अस्थापना किस ने की थी तो अरभिंदर नास ट्रेगवर के द्वरा किया गया था प्रेशन संख्या 695, अर्थ सास्तर का नोबल पुरस्कार किस वर्ष सुरू हुआ था, तो अर्थ सास्तर का नोबल पुरस्कार 1979 में सुरू हुआ था, प्रेशन संख्या 696, गौतम बुद्ध द्वारा देहत्याग की घटना क्या कहलाती है, तो ये महापड़ी निर्मान की गटना कहलाती है, प्रेशन संख्या 697, प्रथम बौद्ध कॉंसिल कब और कहां, और किसके सास्तर काल में हुई थी, तो कब हुआ था, तो ये 483 इशापुर में हुआ था, और कहां हुआ था, ये राजगरी में हुआ था, और किसके सास्तर काल में, उससे में सास्तर काल अ स्वाना घास से मैदान किस महादित में है तू अफरिका महादित में इस्तिद है और यह इस वीडियो का अंतियम कोश्चन है किस संभिधान संसोधन वारा पंचायती राजवश्था लाग की गई थी तो 73 संभिधान संसोधन था अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिए और अगर आप मेरे चैनल पर नई है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अगर आप इस वीडियो का और भी पार्ट नहीं देखे हैं तो उसका लिंक आपको वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा या फिर आप यूट्यूप और डिरेक्ट सर्च कर सकते हैं तरुन सब्सक्राइब करने पर आपको मेरे चैनल उपर में आजाएगा वहां से भी आप देख सकते हैं मेरे चैनल पर जितने वीडियो अफ्लोड है उन सब भी वीडियो को यह प्लेलिस्ट को आप जरूर देख